Hello everyone and welcome back to my channel. आज मैं अपने इस डोर के एंट्रेंस को डेकोरेट करने वाली हूँ, जो फ़िलहाल तो थोड़ा डल लुक दे रहा है, तो इसलिए मैंने सोचा इसका थोड़ा सा makeover करती हूँ। तो उसके लिए मैंने ये बर्ड के नेस्ट लिए हैं, कलेक्ट किए हैं। ये नेचुरल बर्ड नेस्ट हैं एंड ये मुझे बहुत सारे मिल गए थे, तो मैंने ये सभी उठा लिए। और साथ में मैंने ख़रीदे हैं ये छोटे छोटे चिड़िया जो मेरे को स्टेशनरी के दुकान में मिल गए थे, काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिले थे, तो मैंने अलग अलग कलर्स में ख़रीदे हैं। और साथ में मैं यूज़ करूँगी ये bending wire to hang the bird nest on the wall. और मैंने ये एग शेल्स का जो आउटर है शेल, उसका उसको गोल्डन पेंट कर दिया है, तो मैं ये भी यूज़ करूँगी टू डेकोरेट। एंड ये मैंने ऑनलाइन लिया था नेम प्लेट, जितना मैंने सोचा था मेरे एक्सपेक्टेशन से कई ज़्यादा सुंदर ये बन के आया है। तो मैंने ये कुछ इस तरीके से वॉल पे इसको पेस्ट कर दिया है। अब बर्ड नेस्ट को मैं हैंग करने के लिए कुछ इस तरीके से इसमें फ़िक्स कर रही हूँ ये बेंडिंग वायर। तो इससे क्या होगा, वो काफ़ी अच्छी तरीके से हैंग हो पाएगा वॉल पे। मैंने इसको फिक्स कर दिया है बेंडिंग वायर को, तो अब मैं इसको वॉल पे प्लेस कर दूँगी। जब मैं ये प्लेस कर रही थी तो मेरे मन में यही आया फ्रेंड्स कि चिड़िया कितना तिनका तिनका घास इकट्ठा करके अपना घर बनाते इतनी मेहनत से, बिल्कुल उसी तरह हम इंसान भी अपने घर को बहुत ही मेहनत से संवारते हैं। और अब ये नेम प्लेट के लोअर कॉर्नर में मैंने एक छोटा सा नेस्ट प्लेस किया है, उसमें मैं ये एगशेल्स प्लेस कर दूंगी। मैं दो एगशेल्स प्लेस कर रही हूँ इसमें, मुझे तो बहुत ही क्यूट लुक दे रहा है। फ्रेंड्स आप मुझे बताना आपको कैसा लगा ये। और इसको मैं थोड़ा सा ट्रिम कर दूंगी to give it a better look. हाँ, अब जो नेम प्लेट का ऊपर वाला एरिया है उसमें भी मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बर्ड नेस्ट प्लेस किया है बेंडिंग वायर की मदद से। और इसमें मैं छोटे छोटे बर्ड्स हैंग कर दूंगी। जिस तरीके से चिड़िया कहीं से उड़ के अपने घोंसले पे आता है तो कुछ वही लुक देने का मैंने ट्राई किया है इस घोंसले को। जो पहला वाला बर्ड नेस्ट है उसमें मैं ये एक पैर रख दूंगी चिड़िया का, और ये एक पिंक कलर का डिफरेंट कलर मैंने यूज़ किया है ऊपर, इसको भी मैंने ऐसे बर्ड को अटैच कर दिया है। अब मैंने एक छोटा सा बर्ड नेस्ट नेम प्लेट के ऊपर भी हैंग किया है, तो उसमें मैंने ये एक एगशेल डाल दिया है और इसको भी थोड़ा सा मैं ट्रिम कर दूंगी। और नेम प्लेट के नीचे जो मैंने बर्ड नेस्ट रखा था उसमें मैं ये दो बर्ड्स प्लेस कर रही हूँ सिमिलर कलर्स के। तो एक मैंने नीचे प्लेस कर दिया है, एक ऊपर प्लेस कर दिया है। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको डेकोरेट किया है। ये बटरफ्लाई भी मैंने स्टेशनरी के दुकान से ख़रीदा था, इसमें टू साइड टेप होता है तो ये काफ़ी इजीली स्टिक हो जाता है वॉल पे, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ सो that उसका ब्यूटी थोड़ा और एनहांस हो सके। और ऊपर मैं ये पिंक कलर का बटरफ्लाई प्लेस कर रही हूँ। तो मेरा decoration हो चुका है कंप्लीट। अब फ्रेंड्स मैं आपको अपना फाइनल लुक दिखाती हूँ इसका।